मैं मनि अपकारी मंतरी स्रीक कवासी लकमाजी से जानना चाहता हूँ मनि अध्येक्ष महदी इन प्रसन के उत्तर मुन हम ने जवाब दिया है लेकिन जिस प्रकार से मैंने प्रस्थे किया था जहनगिर चापजिला, विलासपूर जीरा रायकर जिला इन तीनों जिलों में एक तो अधिक मातरा में जो तैदर है उससे अधिक मातरा में सराब की विक्री की जा रहे है और बड़ी संचा में नकली सराबों को यहां पर खपाया जा रहा है नहीं सुनी सुनाई बात है कि पेपर में छपा है कि खुद कनवा है ने ने अध्यक्ष में होता है ने कोन से दुकान में गे रहे चंदल भी है मैं बता था थोड़ा कले चुप बेचा रहे है और इन्हों ने अपने जवाब ने पूंप के तन्वह बोलों ही लिखित लिखित अमर्जी भगत जी की है वो गय थे वहाँ उनको जुम्जिनी चड़ी नहीं तो मैं लगवा दिया चंदल जी जासा तो फोन करवाले हल करो ना भई कहा है तुमंदूर जी पड़ोसी है कर लेवा नकली सराप के बारे में आपका जिला है आपका भी है आपका उल्ले क्यों क हो ली के समय मदिरा प्रेमी लोग आये थे प्रतिदी मंडल बनाके वो लोग बोले कि जो सराप भीक रहा है वो पिक अप नहीं ले रहा है लेकिन बिना मुकदमा दायर किये बिना एक के तहत कोई जुर्म दर्ज किये गया है उनको छोड़ दिया गया है मेरा आगरा यह है क कि मंतरी जी को पाप थोई कि विगाए को पाप थोई विभाग ने अपना उत्तर दे दिया उसको एक मिली दो मिली है अध्यक्ष महदय यह उत्तर गलत है मैं उसकी प्रक्रिया में भी जाऊंगा ठीक जो प्रक्रिया है और इन्होंने लिखा है कि प्लेसमेड एजनसी जो प्राइगर जिलेक की है उसको वापिस ले लिया गया है वो प्लेसमेड एजनसी कौन चलाता था किस एजनसी एक साथ इतने सवाल मत करिये देरे देरे करिये चलिए उसका माली कौन था और उसमें कितने लोग काम करते थे और उसी राज्य का था कि दूसरे राज्यों का था चलिए मानी अद्देग जी मानी वरिश स्यदेश ने पूछा था कि कितना दुकाना है उसको हम लोग लिखके दिये हैं हर साथ में कैटा गड़ भी है वो भी बताया कि कोई गड़ बन नहीं है हम लोग जांगिर जिला में सीकाद मिला था पानी मिलाने का उसको एक अद्मी को एपरदर्ज कर दिये और वहां के जो सब इनिस्पिटर है उनको सस्पेंट कर दिया और उसके बाद राइगाड जिला में साथ सीकाद मिला तो पांस तोड़ा साई पाया पानी मिलाने वाला उनको पांसो कुपर एपरदर्ज हुआ है वहां भी सोटे सबeding की अद्rence गाधारी को स्टेक अद्रिए और इसको कोई जांस करने के जर्रत नहीं है मन्ती जी मैंने प्लेशनेट एजेंशी के बारे में भी पूछा है उन्होंने उलिए कि परशिस्टलेक में प्लेशनेट एजिए जो है यह तो सिकाद के बारे में बात किये ंग जो वो प्लेश्मेंट एजेशी इसी राज्य की थी उसका मालिक कौन था उसमें कितने लोग काम करते थे और उसको वाफिस क्यो लिया गया है कारण क्या है क्या उसका पैसा बकाया है अभी भी सासन को देने के लिए ये मैं जानना चाहता हूं लगातार बाहर के लोग धार्खान लुडिशा, आंदरप्रदेश, महारास्ट यहां का भी सराब खपर है और वहां के लोग आकर के यहां पर दुकानों को संचालित कर रहे हैं जबकि उसमें इस्थानी लोगों को रोजगार देने की बात मैं ये जानना चाह रहा था मैं जानना चाहरा था मैं नहीं है और ल माने अदक जी, आपको पता है आपको पता है कि हश्दे उनदी चांपा में बैठती है चांपा जाहन गी अगर प्लेस्मेंट के खिलाप में बकाया रासी वसूली की है तो ये भी बता दीजिए कि कितनी रासी वसूल करना है और ऐसी कौन-कौन से प्लेस में जैनेंसी है और कहा के रहने वाली अभी तो राइगाड़ वाले को हम लोग आटा दिये गए अब का सिकाड राइगाड का था अब बाकी जागाड़ पूछे नहीं तो उसको बलना संबद नहीं बाद में बता दीजेगाड बिलासपूर और जागिर उसका भी बता दीजेगे बाद में जागिर में एक सिकाड मिला इसलिए उसको करवाई नहीं किये जाग पांच सिकाड मिला है उनको पर करवाई किया गया है और उनके जो आपके राइगाड का डियो इस्तर कादिगार को सोका नोटिस दिया गया है तुमारा जान्दगीर का भी तोकास नोटिस दिया गया है वो जबब देने के उपर आएगा कैसा पाएंगे उसको पर यहम करवाई करेंगे कब दिया गया है सोकास नोटिस और कितने दिन में उसका ज़ाइब चले छोड़िये ना अभी बोल रहा है कि पीक अप नहीं पकड़ रहा है पूरा भीपक छील रहा है मता हीए